नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं 2023 में लॉन्च होने वाली Kawasaki ZX25R के बारे में। और ये कावासाकी की तरफ से एक काफी पावरफुल 250cc इंजन की फोर सिलेंडर बाइक है। और यहाँ पर ये जो बाइक है वो Kawasaki ZX-10R के प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है। और यहाँ पर गाइस बात करें इस बाइक के लुक्स के बारे में, तो इस बाइक के जो लुक्स है वो हमें देखने को मिलती है Kawasaki ninja 400 जैसी। तो चलिए गाइस आज की वीडियो में हम जानते हैं कि जो इस बाइक का 2023 का वर्जन है उसमें आपको क्या क्या नया चेंज देखने को मिलेगा और आपको उस बाइक में क्या फीचर देखने को मिलने वाले हैं। तो गाइस ये वाली वीडियो काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। और गाइस अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। तो चलिए गाइस अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम बात करते हैं इस बाइक के लुक्स के बारे में। तो जो इस बाइक के लुक्स है वो तो गाइस आपको बिल्कुल सेम देखने को मिलेंगे, बट यहाँ पर जो कावासाकी है वो इस बार इस बाइक में न्यू ग्राफिक और न्यू कलर अपडेट प्रोवाइड करेगा। और यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में ड्यूल एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है और आपको उस बाइक के रियर में काफी स्टाइलिश एलईडी टेल लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में, तो आपको उस बाइक के अंदर 250cc inline four cylinder liquid cooled engine देखने को मिलता है आपको उस बाइक में। और ये जो इंजन है वो 43.5 पीएस की पावर प्रोड्यूस करेगा। और यहाँ पर आपको उस बाइक से 21.2 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो उस बाइक का BS4 वर्जन था उसमें गाइस आपको काफी ज्यादा पावर देखने को मिलती थी, बट यहाँ पर इस बाइक के BS6 वर्जन में जो पावर है वो कंपनी ने काफी कम कर दी है। और यहाँ पर आपको उस बाइक के अंदर सिक्स स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलेगा, 15 लीटर का आपको उस बाइक के अंदर फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको उस बाइक का 184 केजी का कर्व वेट देखने को मिलेगा। यहाँ पर गाइस बात करते हैं इस बाइक की टॉप स्पीड के बारे में, तो ये वाली जो बाइक है वो आसानी से 190 प्लस की टॉप स्पीड को कैच कर लेती है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक की माइलेज के बारे में, तो ये जो बाइक है वो सिर्फ 20 से लेकर 25 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज प्रोवाइड करती है। और यहाँ पर इस बाइक का जो फ्रेम है वो स्टील ट्रैलिस फ्रेम डिजाइन के ऊपर बेस्ड है। और यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के फ्रंट में इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक फोर्क सस्पेंशन देखने को मिलते हैं और आपको उस बाइक के रियर में adjustable monoshock gas charge suspension देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर गाइस बात करते हैं इस बाइक के ब्रेक सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के फ्रंट में 310 mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी और आपको उस बाइक के रियर में 220 mm की रियर में डिस्क ब्रेक देखने को मिलने वाली है। और यहाँ पर सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू आपको उस बाइक में ड्यूल चैनल एबीएस देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के टायर साइज के बारे में, तो यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के फ्रंट में 110 mm सेक्शन का टायर देखने को मिलता है और आपको उस बाइक के रियर में 150 mm सेक्शन का टायर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको फ्रंट और रियर में 17 इंचेस के व्हील देखने को मिलते हैं। यहाँ पर गाइस अगर बात करें इस बाइक के कंसोल के बारे में, तो यहाँ पर जो Kawasaki ZX25R का न्यू वर्जन लॉन्च होगा उसके अंदर गाइस आपको कुछ इस तरह का फुली टीएफटी कंसोल देखने को मिलेगा। और ऐसे ही कंसोल गाइस कावासाकी अपनी हर एक प्रीमियम बाइक में प्रोवाइड कर रहा है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के कुछ की फीचर के बारे में, तो यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के अंदर राइडिंग मोड देखने को मिलते हैं, क्विक शिफ्टर देखने को मिलता है, ट्रैक्शन कंट्रोल देखने को मिलता है और ऐसे ढेरों सारे फीचर्स आपको उस बाइक में देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के Launch Date के बारे में, तो यहाँ पर गाइस कावासाकी इस बाइक को अगले साल जून के आसपास लॉन्च करेगा और शायद 2024 तक ये वाली जो बाइक है वो हमें इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाए। बट यहाँ पर गाइस दिक्कत यही है कि इस बाइक का जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा है और अगर इन फ्यूचर में वाली बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च होती है तो इस बाइक का छह से लेकर आठ लाख के बीच में हमें एक्स प्राइस देखने को मिलेगा। तो गाइस क्या आप इस प्राइस रेंज में इस बाइक को परचेज करोगे या नहीं, ये तो आपको हमें प्लीज़ comment करके बताना है। और यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक की लुक कैसी लगी, ये चीज़ ज़रूर आप हमारे साथ comment में शेयर कीजिएगा। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। तो गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चले गाइस अब आपसे बहुत ही जल्द मुलाकात होगी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।